Geneva motor show में रेनो फाइव एव हुई अनवील, जानिए संभावित कीमत और खासियत। रेनो ने जीनीवा मोटर शो में नई इलेक्ट्रिक कार पेश की है। रेनो फाइव का प्रोडक्शन वर्जन दिखने और डायमेंशन के मामले में दो हज़ार इक्कीस म्यूनिख ऑटो शो में दिखाए गए कॉन्सेप्ट संस्करण के लगभग समान है। रेनो का कहना है कि ये वाहन सामान्य चार वर्षों के बजाय केवल तीन वर्षों में डेवलप किया गया है। आइए इसके बारे में जान लेते हैं। ऑटो डेस्क, नई दिल्ली। पॉपुलर कार निर्माता कंपनी रेनो ने जीनीवा मोटर शो में नई इलेक्ट्रिक कार पेश की है। फ्रांसीसी कार निर्माता की इस इलेक्ट्रिक कार का नाम रेनो are five है, जो उन्नीस सौ बहत्तर की बेस्ट सेलर आइस कार से इंस्पायर्ड है। यूरोप में निर्मित महंगी इलेक्ट्रिक कारों को टक्कर देने के लिए रेनो इसकी कीमत पच्चीस हजार यूरो के आसपास रख सकती। आइए इस ऐप के बारे में जान लेते हैं। रेनो फाइव की खासियत। रेनो फाइव का प्रोडक्शन वर्जन दिखने और डायमेंशन के मामले में दो हज़ार इक्कीस म्यूनिख ऑटो शो में दिखाए गए कॉन्सेप्ट संस्करण के लगभग समान है। रेनो का कहना है कि ये वाहन सामान्य चार वर्षों के बजाय केवल तीन वर्षों में डेवलप किया गया है। ये इलेक्ट्रिक कार रेनो ग्रुप की स्टैंड अलोन ईवी सहायक कंपनी एम्पियर द्वारा लॉन्च की गई पहली कार है। कहाँ होगा प्रोडक्शन? इसे ऑटोमेकर के कार और कंपोनेंट कारखानों के इलेक्ट्रिसिटी क्लस्टर के हिस्से के रूप में फ्रांस के डोई में बनाया जाएगा। बैटरियां अगले साल से इनविजन ए ई एस सी से आएंगी, जिसमें क्लेओन, फ्रांस से इलेक्ट्रिक मोटरें भी शामिल होंगी। रेनो का कहना है कि रेनो फाइव को बनाने में नौ घंटे लगेंगे, जो टेस्ला से भी तेज है। लॉन्च डेट दो हज़ार चौबीस के मध्य में लॉन्च होने की उम्मीद है। कीमत आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है, लेकिन लगभग पच्चीस हजार यूरो से शुरू होने की उम्मीद है। बैटरी चालीस या बावन किलोवाट घंटे की बैटरी। आउटपुट सत्तर, नब्बे या एक सौ दस किलोवाट के करीब। रेंज तीन सौ से चार सौ किलोमीटर के बीच। रेनो पाँच ईवी की कीमत और उपलब्धता। रेनो ने अभी तक रेनो फाइव एव की कीमत या उपलब्धता के बारे में कोई भी आधिकारिक घोषणा नहीं की है, लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक इसके दो हज़ार चौबीस में यूरोप में पेश होने की उम्मीद है, जिसे बाद इसे भारत में भी लॉन्च करने की योजना पर काम किया जाएगा। रेनॉल्ट पाँच ईवी पर कंपनी ने क्या कहा? रेनॉल्ट के बीईवी सेगमेंट प्रोडक्ट और परफॉर्मेंस डायरेक्टर डेल्फिन डी एंड्रिया ने कहा कि भविष्य का इलेक्ट्रिक रेनॉल्ट पाँच अपने सेगमेंट के लिए बहुत प्रतिस्पर्धी रहते हुए रियल ड्राइविंग एंजॉय का दावा करता है।
वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।